Hello guys, welcome to JK study circle. Guys, जैसा कि आप जानते हैं हमारे इस चैनल पे जेकेएसएसबी फाइनेंस और अकाउंट असिस्टेंट की लेक्चर सीरीज़ चल रही है। आज हम अपनी लेक्चर सीरीज़ से हटकर एक आपके लिए बर्निंग इशू और मतलब एक करंट अफेयर्स का टॉपिक लेके आए हैं, cyclone tauktae, जो कि आपको यूपीएससी, जेकेपीएससी 2021-22 का सबसे मोस्ट पावरफुल करंट अफेयर्स का टॉपिक है, जहां से मेरे को लगता है जेकेएसएस, जेकेएसएसबी, जेकेपीएससी या जे यूपीएससी आपको यहां से क्वेश्चन जरूर पूछेगी गाइज। और ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में ये टॉपिक रहा है गाइज, तो जहां तक इसके चांसेस हैं, मतलब हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं ये आपको पूछा जाएगा गाइज। और आज हम, अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल का प्रश्न बटन जरूर प्रेस करें ताकि हर एक हमारी नई नोटिफिकेशन या अपडेट्स रिगार्डिंग टू करंट्स आपको सबसे पहले पहुंच सके। गाइस, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आइए हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं, cyclone tauktae. गाइस, ये अभी रिसेंटली आपको जैसे पता है कि ये अभी इसने लैंडफॉल किया है गुजरात में। लैंडफॉल का मतलब होता है गाइस जहाँ पे मतलब इस मतलब ये बिल्कुल स्टॉप हो जाता है, जहाँ से ये आगे इफेक्ट नहीं करता। गाइस, इसने अपने गुजरात के कोस्टल एरिया में इसने लैंडफॉल किया है गाइस। अभी ये जो साइक्लोन है इसने बहुत सारी डिस्ट्रक्शन मचाई कहाँ पे, कोस्टल स्टेट्स में, जो कि हैं केरला, कर्नाटका, गोवा और महाराष्ट्र में। ये आप देख सकते हैं अभी मतलब महाराष्ट्र में आप अभी कितने लोग मर गए इस साइक्लोन की वजह से और कितने लोग मिसिंग हैं ओशियन में गाइस। उसके बाद हम चलते हैं इसके की पॉइंट्स देखते हैं। ये इसका नाम मतलब क्यों रखा गया tauktae, ये एक tropical cyclone है जिसको नाम दिया है म्यांमार ने। ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस इन साइक्लोन्स की नेमिंग कैसे रखी जाती है गाइस। इसका जो ये साइक्लोन है इसका नेम म्यांमार ने रखा है, जिस इट मीन्स गीको। गीको एक वहाँ की एक लिजर्ट है, वोकल लिजर्ट है, जिसको म्यांमार लैंग्वेज में गीको कहते हैं गाइस। ये एक ट्रॉपिकल कंडीशंस में पाई जाती है, मतलब जो वार्म कंडीशन होती हैं वहाँ पे पाई जाती हैं, और इन्हीं इसी लिजर्ट की बेस पे इस साइक्लोन का नाम रखा गया है गाइस। ये टिपिकली जो होते हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं वो नॉर्थ इंडियन ओशियन रीजन में पाए जाते हैं, जैसे बे ऑफ बंगाल हो गया, अरेबियन सी हो गया। ये डेवलप कब होते हैं? ड्यूरिंग प्री मानसून। ये डेवलप हुआ during pre monsoon April to June में, एंड ये पोस्ट मानसून में डेवलप होते हैं अक्टूबर टू नवंबर पीरियड्स में गाइस ये साइक्लोन डेवलप होते हैं गाइस। उसके बाद हम देखें मई और जून में और अक्टूबर नवंबर में इनको are known to produce cyclone of severe intensity. जो इन मंथ्स में साइक्लोन होते हैं मई और जून और अक्टूबर और नवंबर में, ये मतलब सीवर इंटेंसिटी के होते हैं, ये इफेक्ट करते हैं इंडियन कोस्ट को गाइस। अब इसकी क्लासिफिकेशन world world metrological department ने इसको कैसे किया हुआ है और जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसने इसको कैसे क्लासीफाई किया है, ये हम आपको दिखाते हैं कैसे क्लासीफाई कर किया हुआ है इनको। ये इनको किया हुआ है, it has weakened into very severe cyclonic storm from extremely severe cyclonic storm. इसको क्या किया है, इस ये कर चुके हैं, अब इसको वेरी सीवर साइक्लोनिक स्टॉर्म अभी इसको घोषित कर दिया गया है। पहले ये बहुत एक्सट्रीमली सीवर इसको पहले घोषित किया गया था, बट अब इसको मैं ये कर दिया गया है, वेरी सीवर कर दिया गया है। जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है इसने क्लासीफाई किया है साइक्लोन को on the basis of maximum sustained surface wind speed. इस बेस पे इनको मतलब सरफेस पे किस स्पीड से ये विंड चलती है इस हिसाब से इनको क्लासीफाई किया गया है। जो साइक्लोन है वो क्लासीफाई किया गया है। सीवर कब होते हैं, जब उनकी जो maximum sustained surface wind speed है जब उनकी 48 टू 63 नॉट्स हो तब उनको कहा गया सीवर। और वेरी सीवर कब कहा गया है, जब 64 से 89 नॉट्स हो। और एक्सट्रीमली सीवर कब कहा गया है, 90 टू 190 नॉट हो। गाइस इसको पहले ये जब cyclone tauktae था ये इसको एक्सट्रीमली सीवर घोषित किया गया था, बट अब इसको वेरी सीवर कर दिया गया है घोषित। और ये वेरी, वेरी सीवर की मैंने आपको बताया 64 से 89 नॉट इसकी स्पीड रही होगी गाइस। अभी साइक जो सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म है उनकी स्पीड कितनी होती है, 120 नॉट्स होती है या उससे ज़्यादा होती है गाइस। वन not किस कितने कितना इक्वल होता है, one knot is equal to 1.8 kilometre per hour. Means extremely हुआ होगा तो लगभग नाइन्टी, नाइन्टी इंटू टू, टू कर लो, two zero zero nine two eighty, मतलब इसकी स्पीड रही होगी I think 175 kilometre per hour रही होगी, तभी इसको एक्सट्रीमली वो कर दिया गया घोषित। 175 से ऊपर रही होगी, मतलब 90 से 190 नॉट के बीच में रही होगी, तब इसको एक्सट्रीमली घोषित वो सीवर घोषित किया गया था। बट अब इसकी स्पीड कम हो चुकी है तो इसको वेरी सीवर साइक्लोनिक स्ट्रीम घोषित कर दिया गया था गाइस। अब ये कहाँ पे डेवलप हुआ, ये डेवलप हुआ इंडिया अरेबियन सी में। tauktae जो है ये फोर्थ साइक्लोन है इस साल का, ये डेवलप हुआ जो है अरेबियन सी में इन प्री मानसून पीरियड अप्रैल और जून के बीच में ये हो गया है डेवलप। और ये जो साइक्लोन है आफ्टर साइक्लोन मिकानो जो हुआ था 2018 में, जिसने स्ट्रक किया था कहाँ पे, ओमान को। और जो साइक्लोन वायु था ये 2019 में आया था, इसने स्ट्रक गुजरात को किया था। और उसके बाद आया साइक्लोन निसरागा, ये 2020 में आया था, इसने स्ट्रक किया था महाराष्ट्र को। ऑल दी साइक्लोन्स सिंस 2018, जो ये सारे साइक्लोन जो 2018 के बाद आए इनको कैटेगराइज कर दिया गया सीवर साइक्लोनिक और अबो, इनको सीवर साइक्लोनिक या एक्सट्रीमली सीवर साइक्लोन में इनको घोषित कर दिया गया था गाइस। उसके बाद Arabian Sea becoming hot bed of cyclone, Arabian Sea ये बनता जा रहा है, हॉट बेड बनता जा रहा है, मतलब मैक्सिमम साइक्लोन जो है अरेबियन सी से अब जनरेट हो रहे हैं।
क्यों हो रहे हैं अब वो हम डिस्कस करते हैं। Annually five cyclone on average form in the Bay of Bengal and Arabian Sea, मतलब हर साल पाँच साइक्लोन जो हैं on average Bay of Bengal और अरेबियन सी, मतलब इन दोनों को मिलाकर हर साल पाँच साइक्लोन यहाँ पे डेवलप हो रहे हैं। फोर डेवलप हो, हुए बे ऑफ बंगाल में जो वार्मर है अरेबियन सी से। मतलब आपको पता होना चाहिए साइक्लोन कहाँ पे डेवलप होते हैं। साइक्लोन डेवलप होते हैं जहाँ पे वार्म्स कंडीशंस होती हैं गाइस, वहाँ पे डेवलप होते हैं। इन 2018 बे ऑफ बंगाल ने मेंटेन किया एवरेज फोर साइक्लोन आ ईयर, ठीक है। तो अरेबियन सी ने प्रोड्यूस किए तीन साइक्लोन स्टॉर्म, ठीक है। तो इन 2019 में अरेबियन सी ने ओवरटुक कर दिया बे ऑफ बंगाल को with five cyclones to three, मतलब पहले तीन हुए थे, अब 2019 के बाद यहाँ पे पाँच साइक्लोन हुए पर ईयर, ठीक है गाइस। उसके बाद ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी में बे ऑफ बंगाल में हुए three cyclone storm, Arabian Sea में हुए टू, और उसके बाद इन रिसेंट ईयर अभी आपने जैसे देखा ऑब्जर्व किया अरेबियन सी जो है कि वो बहुत वार्म हो चुका है, तो इस फिनोमिना को किससे एसोसिएट किया, ग्लोबल वार्मिंग से एसोसिएट किया गया world metrological department की तरफ से गाइस। फिर उसके बाद अभी ऑब्जर्व किया गया है कि जो सरफेस टेम्परेचर है अरेबियन सी का वो राइज हो रहा है, चालीस साल से वो राइज हो रहा है। कितना राइज हो रहा है, 1.2 से 1.4 डिग्री सेल्सियस पर ईयर इसका जो साइक्लोन का टेम्परेचर है ये राइज कर रहा है, मतलब सी का टेम्परेचर राइज कर रहा है गाइज। उसके बाद tropical cyclone, इसको हम आगे स्लाइड्स में डिटेल में आपको डिस्कस करेंगे, ये यहाँ पे कहाँ पे tropical cyclone को किस नेम से जाना जाता है और कैसे इसकी फॉर्मेशन होती है, ये हम आगे आपको कुछ स्लाइड्स दिखाएंगे, उसमें आपको डिटेल से पढ़ाएंगे गाइज। अब देखो, अब नेमिंग कैसे दी जाती है साइक्लोन को, वो हम बताते हैं। नेमिंग इसकी कौन करता है, इसकी नेमिंग करता है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, इसकी गाइडलाइन पे इसकी नेमिंग की जाती है। जो कंट्रीज होती हैं in every region are suppose to give names for cyclone, मतलब हर एक कंट्री मतलब अपना सुझाव दे सकती है किसी भी साइक्लोन की नेमिंग के लिए। जो नॉर्दर्न इंडियन ओशन रीजन है ये कवर करता है tropical cyclone जो बे ऑफ बंगाल या अरेबियन सी में ओरिजिनेट होते हैं गाइस। तो जो Indian north Indian ocean region की कंट्रीज कौन सी हैं, ये थर्टीन कंट्रीज हैं, Bangladesh, India, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Sri Lanka, Thailand, Iran, Qatar, Saudi Arabia, UAE और यमन। ये कंट्रीज हैं इंडियन ओशन रीजन की। अब इंडियन ओशन रीजन में कौन कौन से आते हैं, जहाँ पे एरिया कौन से आते हैं जहाँ पे साइक्लोन जनरेट होते हैं, बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी। और जहाँ इन दो एरिया में जो भी साइक्लोन ओरिजिनेट होंगे और इन कंट्रीज से उनकी नेमिंग के बारे में पूछा जाएगा। अब ये कंट्रीज नेम सजेस्ट करेंगी कि इस साइक्लोन का क्या नाम रखना है। और जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है ये one of the six regional specialised meteorological centre, मतलब वर्ल्ड जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है उसने छः रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स बनाए हुए हैं जो कि नेमिंग देते हैं। तो उसमें से इंडियन मेट्रोलॉजिकल भी इन छः में से एक एक है। तो इसने क्या किया, इसने मैंडेट, ये वर्ल्ड इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या करता है, मैंडेट करता है, इशू करता है एडवाइजरी मतलब सभी कंट्रीज़ को कि आप नेम सजेस्ट करें। और जो मतलब अगर हमारे यहाँ नॉर्थ इंडियन ओशन में कोई साइक्लोन आ रहा है तो अभी सभी कंट्री ने सजेस्ट किया गया किया था, सभी कंट्री ने सजेस्ट किया था। और म्यांमार का जो मतलब म्यांमार कंट्री थी उसके नेम के लिए सब सहमत हुए और उसके उसी ने जो नेम दिया था अब उसी का उसी के नेम उसने जो साइक्लोन का नेम दिया था वही रखा गया cyclone tauktae. ठीक है, ये एक एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंडर है ये वाली रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर जो आई I am D है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का। अब हम देखते हैं अब ये साइक्लोन जो tauktae है इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है गाइस और कैसे हुई, अभी हम वो डिस्कस करने जा रहे हैं गाइस। सबसे पहले देखो इसने मतलब महाराष्ट्र में बहुत बड़ी तबाही मचाई जिसमें बहुत सारे लोगों की डेथ्स हो गई और बहुत सारे जो हैं अभी मिसिंग्स हैं। और इसने मतलब हमारे कोविड, अभी आपको पता है हमारा कोविड पेंडेमिक चल रहा है और उसकी वैक्सीनेशन हो रही थी वो भी कुछ दिन के लिए रोक दी गई थी इस tauktae के कारण। और उसके बाद अब ये कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ, ये ओरिजिनेट हुआ आपको देख सकते हैं अरेबियन सी में ये ओरिजिनेट हुआ यहाँ पे। और इसने कौन कौन से एरिया में तबाही मचाई, यहाँ पे मुंबई, महाराष्ट्र में, गोवा में, कर्नाटका में यहाँ पे, और ये फाइनली गुजरात के कोस्टल एरिया में इसने लैंडफॉल किया गाइस। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये कहाँ कैसे कैसे गया, ये यहाँ से होते हुए ये आप इसकी डायरेक्शन देख सकते हैं, इसकी मूवमेंट ऐसे हुई। और उसके बाद ये अब ये देखो ये एक ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है और ये मतलब हर मतलब ये कहाँ पे आता है ये अब देख दिखाता हूँ मैं आपको। ये जो है इक्वेट, ये समझो इक्वेटर है, ये हमारी इक्वेटर की लाइन है। इक्वेटर पे आपको पता है इक्वेटर के twenty three, three and half degree north में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पड़ता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पड़ता है साउथ में ट्वेंटी थ्री एंड हाफ डिग्री में। और यहाँ पे इक्वेटर होता है और इक्वेटर पे आपको पता है वर्टिकल सनलाइट पड़ती है और यहाँ पे क्या होता है टेम्परेचर ज़्यादा होता है। मतलब यहाँ पे कहाँ पे अब फिर उसके बाद क्या होता है जून और मतलब हर सिक्स मंथ के बाद सन की मूवमेंट कभी छः महीने में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे रहती है और छः महीने ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे रहती है। इस वजह से जो इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न ये जो एरिया है ये वार्म, यहाँ पे वार्म कंडीशन रहती है। और जाहिर सी बात है अब साइक्लोन भी वार्म कंडीशन में जनरेट होते हैं और इसी रीजन में हमारे साइक्लोन जनरेट होते हैं। और अब ये जो साइक्लोन यहाँ पे जनरेट हो रहे हैं हर कंट्रीज़ में मतलब इसको अलग-अलग नेम से जाना जाता है। अब किस किस नेम से जाना जाता है वो हम देखते हैं।
अब ये देखो, ये tropical cyclone है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप साउथ चाइना सी में इसको टाइफोन बोलते हैं और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में इसको विली विलीज बोलते हैं और हमारे इंडियन ओशन वाले पोर्शन में इसको साइक्लोन बोलते हैं और नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका वाली साइड इसको हुरिकेन बोलते हैं गाइस। ठीक है गाइस, फिर उसके बाद अब इसकी आगे प्रोसेस हम दिखाते हैं। अब जैसे ये देखो, जो आप जानते होंगे कि जो सन से शॉर्ट वेव रेडिएशन है वो डायरेक्टली वर्टिकल पड़ती हैं, मतलब इक्वेटर पे, मींस डायरेक्ट पड़ती हैं गाइस। और जो जैसे ही ये इस सन ऊपर की तरफ या नॉर्थ की तरफ मूव करता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की तरफ, तब इसका एंगल में चेंजिंग आ जाती है। मींस अब सन रेज जो शॉर्ट वेवलेंथ है वो इसको डायरेक्ट नहीं पड़ रही, अब ये कुछ स्लांटिंग ऐसे पड़ रही है देखो यहाँ पे। तो वैसे ही अब जैसे जब ये sun rays tropic of Capricorn पे पड़ जाएंगी तब भी ये स्लांटिंग ही पड़ेंगी। ठीक है गाइस, तो इसके बीच का जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये जो हो जाएगा इसमें वार्म कंडीशंस पैदा हो जाएंगी और साइक्लोन यहाँ पे ही जनरेट होंगे। अब गाइस अगर नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो गाइस जो सन रेज हैं वो वर्टिकल पड़ती हैं इक्वेटर पे। ठीक है, तो यहाँ ये जो एरिया हो जाता है ये मोर इंटेंस हीटिंग, मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाती है। और जहाँ पे सन रेज स्लांटेड रेज पड़ती है वहाँ लेस इंटेंसिटी हीट होती है, मतलब वहाँ पे लेस हीट होती है गाइस। तो जाहिर सी बात है इक्वेटर पे अब डायरेक्ट पड़ रही है हीट तो मीन्स यहाँ पे ज़्यादा वार्म कंडीशंस अराइज होंगी, तो सो tropical cyclone इस तरीके से बनते हैं। अब इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है, विंड की मूवमेंट की वजह से होती है। अब विंड की मूवमेंट ये भी एक मतलब अलग, मतलब ये भी टेक पार्ट करती हैं साइक्लोनिक कंडीशन पैदा करने में। अब वो हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, आपको ये देख सकते हैं। अब एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होता है उसकी वजह से मतलब क्या होता है, मतलब क्या होता है, pressure gradients बन जाते हैं। अब pressure gradients क्या होता है, वो ये, ये जैसे ये लाइनें होंगी, ये, ये लाइनें, ये क्या है, ये pressure gradient है। ये pressure gradient क्या होता है, ये एक फिजिकल क्वांटिटी होती है जो डिस्क्राइब करती है कि किस डायरेक्शन में कितना प्रेशर इंक्रीज हो रहा है पार्टिकुलर लोकेशन में। मतलब, मतलब जैसे ये लाइन है, यहाँ पे कुछ कम प्रेशर है, यहाँ पे ज़्यादा प्रेशर है, मतलब कितना प्रेशर किस पर्टिकुलर लोकेशन में कितना प्रेशर इंक्रीज हो रहा है वो, वो हमें ये pressure gradient बताता है। आपको पता है जो विंड की मूवमेंट होती है high pressure to low pressure की तरफ विंड्स मूव करती हैं गाइस। ठीक है, फिर उसके बाद अभी ये pressure gradient होता है, pressure gradient के मतलब कुछ स्लोप होते हैं। जैसे अगर हमारा डिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब जैसे इन दोनों के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपका प्रेशर 1100 है और यहाँ पे 1090 है, तो तब यहाँ पे क्या बनेगा, एक स्टीप स्लोप बनेगा। अगर जहाँ पे हमारा डिस्टेंस, जहाँ पे हमारा डिस्टेंस कम है, जहाँ पे हमारा डिस्टेंस कम है, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे 1100 है और यहाँ पे 1110 है, तो तब हमारा स्लोप कैसे बनेगा, तब हमारा स्लोप बनेगा ऐसे जेंटल स्लोप बनेगा, ये ऐसे जेंटल स्लोप बनेगा। तो ये जाहिर सी बात है आपको इससे लेना देना है नहीं, आपको सिर्फ याद रखना है विंड की मूवमेंट कैसी होती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ। अब देखो हाई प्रेशर और लो प्रेशर कहाँ बनता है वो अब देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। अब ये देखो, ये जो होता है सन से जो जब रेज निकलती हैं, जहाँ पे जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा, जहाँ पे टेम्परेचर हाई होगा, वहाँ पे क्या बनेगा, लो प्रेशर बनेगा, और जहाँ पे टेम्परेचर कम होगा वहाँ पे क्या बनेगा, हाई प्रेशर। ये आप याद रखेंगे। ये मैंने आपको यूपीएससी की लेक्चर सीरीज़ में क्लाइमेटोलॉजी में बताया था, लैंड ब्रीज और सी ब्रीज का कंसेप्ट, उसमें ये था टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो लो प्रेशर बनेगा और टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो हाई प्रेशर होगा। अब लो टेम्परेचर कैसे, टेम्परेचर हाई कैसे होगा, अब देखो जैसे ये सनलाइट है, सनलाइट अब अर्थ पे भी पड़ रही है और ओशन पे भी पड़ रही है, ठीक है गाइज। अब देखो यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया मीन्स यहाँ पे देखो ये लो प्रेशर बन गया, और लो प्रेशर से बन गया तो लो प्रेशर से अब हाई प्रेशर की तरफ यहाँ से ऊपर की तरफ मूवमेंट होगी एयर की। अब देखो ये यहाँ से वार्म एयर ऊपर की तरफ चलेगी, ठीक है। अब ओशन में भी पड़ रही है तो यहाँ से भी वार्म एयर ऊपर को चलेगी गाइस। अब उसके बाद देखिए, अब देखो अब यहाँ जैसे मैंने आपको बताया कि इक्वेटर पे डायरेक्ट पड़ रही है तो इक्वेटर से यहाँ से वार्म एयर लेयर ऊपर ऊपर चले जाएगी, ठीक है गाइस। उसी तरीके से अब क्या होगा, ऊपर से अब ऊपर तो लो मतलब ऊपर टेम्परेचर कम है, टेम्परेचर कम है तो मीन्स हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर से अब विंड कहाँ लो प्रेशर की तरफ मूव करेगी, मतलब एयर सिंक करेगी हाई प्रेशर एरिया में और एयर राइज करेगी लो प्रेशर एरिया में, सिंक करेगी हाई प्रेशर एरिया में और लो राइज करेगी लो प्रेशर एरिया में। गाइज इतना समझ आ गया, आई होप आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। फिर उसके बाद देखिए गाइज, जैसे बताया गया हाई प्रेशर से विंड लो प्रेशर की तरफ मूव करती है गाइज। फिर उसके बाद एक और इफेक्ट होता है जो कि टेक पार्ट करता है साइक्लोनिक कंडीशन में, इसको बोलते हैं corolis force. corolis force क्या होती है वो आप देखते हैं हम। corolis force आपको पता है जो अर्थ की अर्थ रोटेट करती है, अर्थ रोटेट करती है ऐसे वेस्ट से ईस्ट, ठीक है। अब हम इसकी डेफिनेशन से हम इसको समझते हैं corolis force क्या होती है। A force is generated and it act perpendicular to the direction of motion and to the axis of rotation, ठीक है गाइस। सिंपल वर्ड में, सिंपल वर्ड में मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो अब ये ऐसे अर्थ कैसे मूव कर रही है, ऐसे कर रही है, और यहाँ पे इक्वेटर है, इक्वेटर पे जो अर्थ की मूवमेंट होगी वो तेज होगी एज कंपेयर टू पोल, ठीक है गाइस। अब देखो जैसे हमारी ऊपर से क्या आ रही है, ऊपर से हमारी विंड्स आ रही हैं, विंड्स आ रही हैं। अब अर्थ की मूवमेंट हो रही है, अर्थ की मूवमेंट हो रही है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, जो विंड्स ऊपर से आ रही हैं तो वो डिफ्लेक्ट हो जाएंगी राइट को, ठीक है गाइस, यहाँ से यहाँ को डिफ्लेक्ट हो जाएंगी, ठीक है गाइस। और अगर जैसे ही अब सो, अगर हम नीचे सदर्न हेमिस्फीयर की बात करें, अगर यहाँ से विंड आ रही है तो ये हमारी कैसे डिफ्लेक्ट हो जाएगी, ये हमारी हो जाएगी डिफ्लेक्ट लेफ्ट को, इधर को, ठीक है। ऊपर से जब आएगी तो ये राइट को। अब आप यहाँ पे खड़े तो आप अपना राइट देख लेना, यहाँ पे होगा, नीचे आप खड़े तो आपका लेफ्ट यहाँ पे होगा। इस तरह से ये विंड की मूवमेंट होती है हमारी। तो इस, इस विंड की मूवमेंट को ये किस वजह से हो रही है, ये कोरियोलिस इफेक्ट की वजह से हो रही है, क्योंकि अर्थ रोटेट कर रही है, तो अर्थ रोटेट कर रही है तो जो उसकी परपेंडिकुलर में फोर्स लगेगी वो क्या होगी, वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्ट हो जाएगी राइट को और सदर्न हेमिस्फीयर में डिफ्लेक्ट हो जाएगी लेफ्ट को गाइस। और ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारी होती है प्रेशर बेल्ट्स। अब यहाँ पे देखो ये हमारा इक्वेटर है, ये आप देख रहे हैं। अब देखो ये नॉर्थ, ये हमारे सदर्न हेमिस्फीयर में ये डिफ्लेक्ट हो रही है लेफ्ट को और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ये डिफ्लेक्ट हो रही है राइट को। यहाँ पे हमारे बनते हैं साइक्लोन। अब ये साइक्लोन मैं दिखाता हूँ कैसे बनते हैं हमारे। ये देखिए गाइस, ऐसे साइक्लोन बनते हैं और जैसे ये, ये ऐसे घूम रहे हैं और इसके बीच वाला जो ये एरिया होता है इसको हम बोलते हैं आई। आई, आई में हमेशा क्या होता है, लो प्रेशर होता है गाइस। लो प्रेशर होता है मीन्स वार्म एयर होती है, इसके अंदर क्या होता है, वार्म एयर होती है, और बाहर जो होता है इसके बाहर होता है हाई प्रेशर होता है, मतलब वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे होता है कूल एयर्स होती हैं बाहर, और अंदर साइक्लोन के अंदर हम आई में हमेशा इस पोर्शन को बोलते हैं आई, ठीक है गाइज, यह मैं आगे भी दिखाऊंगा। और आई के अंदर होती है हमारी वार्म एयर और बाहर जो होती हैं ये होती हैं कूल एयर गाइज। अब आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या है। ये देखो गाइज, अभी मैं प्रोसेस बताता हूँ कैसे ओशन में साइक्लोन बनता है गाइज। अब देखो, ये देखो, ये हमारा ओशंस है। ओशंस में अब डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही है, यहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही है और इतना पोर्शन हमारा क्या हो गया, वार्म हो गया। यहाँ पे क्या हो गया, लो प्रेशर हो गया, लो प्रेशर हो गया गाइस, और वार्म एयर क्या करने लगी, राइज करने लगी गाइस। और ऊपर से अब क्या हो रहा है, ऊपर तो हाई प्रेशर है, वहां से जो कोल्ड एयर है वो, वो नीचे को आने लगी, और यहाँ से जब वार्म एयर ऊपर राइज करेंगी तब क्या होगा, तब हमारा यहाँ पे क्या बन जाएगा, तब हमारा यहाँ पे एक वॉइड क्रिएट हो जाएगा, मतलब खाली जगह क्रिएट होगा। अब इस वॉइड को भरने के लिए ये जो कूल एयर है ये एंटर कर जाएंगी एयर अंदर, और एंटर कर, कर जाएंगे अंदर। और यहाँ तो पता है आपको यहाँ पे क्या है, हाई टेम्परेचर है, मतलब लो प्रेशर है, फिर वो गर्म हो जाएंगी, फिर वो इस तरीके से राइज करने लग जाएंगी। वो, वो मैं आपको दिखाता हूँ आगे। अब इस स्लाइड में मैं आपको पूरा समझाता हूँ। यहाँ देखो गाइस, जैसे ही वो वाइड हुई फिर ये राइज करने लगी, फिर राइज हुई, वहाँ में जब राइज होगी तो जब ऊपर की तरफ जाएगी वहाँ में एयर, तो क्या होगा, टेम्परेचर ऊपर आपको पता है टेम्परेचर लो है, टेम्परेचर लो है तो ये क्या हो जाएगा, टेम्परेचर ड्रॉप हो जाएगा इंक्रीजिंग एल्टीट्यूड के साथ। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लाउड फॉर्मेशन होने शुरू हो जाएगी। अब ये प्रोसेस कंटिन्यूस चलता रहेगा, कंटिन्यूस चलता रहेगा। जब ये कंटिन्यूस चलता रहेगा तो यहाँ पे एक ऐसी कंडीशन बन जाएगी कि यहाँ पे साइक्लोन बन जाएगा, ठीक है गाइस, और साइक्लोन बन जाएगा, यहाँ से इस तरीके से हमारे साइक्लोन की फॉर्मेशन हो जाएगी। और उस साइक्लोन में क्या होता जाएगा, अब देखो वो प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा, चलता रहेगा, यहाँ पे लो प्रेशर बनता रहेगा, एयर राइज होती रहेगी, और मतलब वो फिर क्या होता है, फिर ऊपर से हमारी corolis force है, corolis force है, वो अब इसको क्या करेंगी, घुमाना शुरू कर देंगी। साइक्लोन मीन्स क्या है, ये जो क्लाउड्स बने इनको घुमाना शुरू कर देगी, ऐसे ऐसे घुमाएगी तेज स्पीड में। अब वो देखो, अगर वो अब हम देखेंगे अब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब वो साइक्लोन बन जाएगा तो वो किस तरीके से रोटेट करेगा, और सदर्न हेमिस्फीयर में बन जाएगा तो वो किस तरीके से रोटेट करेगा, अब वो हम डिस्कस करते हैं। अब ये देखो गाइस, ये हम अब ये, ये आ गया हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, यहाँ पे आ गया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। अब यहाँ पे क्या हुआ, एयर इस तरीके से इसकी मूवमेंट होने लगी राइट को, राइट को मूवमेंट होने लगी। ये हम अब मैं दिखाता हूँ आपको नेक्स्ट स्लाइड में। अब राइट को मूवमेंट होगी तो साइक्लोन किस तरह घूमेगा गाइस। अभी ये जो स्लाइड है ये मैं आपको दिखाता हूँ कैसे घूमेगा। अब देखो ये जैसे ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, अब ये डिफ्लेक्ट हो रही है हमारी राइट को, राइट को डिफ्लेक्ट यहाँ पे लगा लो, यहाँ पे ये ऐसे जाएगा, इसके अंदर, इसके अंदर जाएगा तो ये एयर इस तरीके से इसको, इस साइक्लोन को ऐसे घुमाएगी, ठीक है गाइस। अब ऐसे घुमाएगी, ये कैसे घूम रहा है, अब ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन क्या करता है, एंटी क्लॉकवाइज मूव करता है गाइस। अब वैसे ही अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर में की बात करें, सदर्न हेमिस्फीयर में देखो अब ऐसे जा रहा है, इसके अंदर विंड कैसे जा रही है, इसके अंदर विंड लेफ्ट को डिफ्लेक्ट हो रही है, ऐसे लेफ्ट को डिफ्लेक्ट हो रही है। अब ये मूवमेंट इसकी कैसे होगी, ऐसे होगी गाइस, सदर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोन कैसे मूव करता है, वहाँ पे क्लॉकवाइज मूव करता है। ये हो गया हमारा क्लॉकवाइज गाइस। अब देखो अब साइक्लोन मूवमेंट होने लगी। अब जैसे ये घूमता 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 आगे की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है गाइस। अब वो हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। अब ये देखो ये ऐसे आगे कोस्टल एरिया की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। अब ये देखो गाइस हमारे जो इंडियन में कौन कौन से इंडियन ओशन में कहाँ वहाँ पे ये ऐसे साइक्लोन बनते हैं, अरेबियन सी में बनते हैं, बे ऑफ बंगाल में बनते हैं और श्रीलंका के नीचे एक लैकेडवी सी है वहाँ पे ऐसे साइक्लोन बनते हैं गाइस। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट बात करें, अब इसकी इसका मतलब डायामीटर कितना होता है साइक्लोन का। साइक्लोन का डायामीटर जो है मामूली जो हमारे इंडियन ओशन या इंडियन ओशन में अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में बनते हैं उनका डायामीटर गाइस 600 से 1200 किलोमीटर तक भी होता है साइक्लोन का डायामीटर गाइस। और इसकी हम अब आगे इसकी वो देखेंगे, इसकी स्पीड कितनी होती है, कितना कवर करता है, 300 टू 500 किलोमीटर पर डे गाइस। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। अब ये देखो, अब यहाँ पे साइक्लोन जा रहा है कोस्टल एरिया की तरफ। अब जब जब ये लैंड पे पहुंचेगा तब क्या होगा, अब वो देखते हैं हम। अब ये, ये इस स्लाइड में देखो, अब यहाँ पे ये पहुंच गया कोस्टल एरिया के लैंड पे, यहाँ पे पहुंच गया। अब देखो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, डिसअपियर हो जाएगा, स्टॉर्म खत्म हो जाएगा, डिसिपेट हो जाएगा। क्यों खत्म हो जाएगा? पहले जब ये ओशन में था, ओशन पे यहाँ पे विंड्स आ रही थी, यहाँ पे वार्म हो रहा था, मतलब टेम्परेचर यहाँ पे ज़्यादा था और यहाँ से एयर राइज कर रही थी, ये अपने साथ मॉइस्चर को लेके जा रही थी, तो ऊपर क्लाउड बन रहे थे, उसकी वजह से ये साइक्लोन। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जब ये पहुँचा तो इसकी मॉइस्चर सप्लाई ख़त्म होगी, मतलब यहाँ पे ओशन तो है नहीं, अब यह वाटर कहाँ किसके साथ लेके जाएगा, नहीं लेके जाएगा, तो स्टॉर्म डिसिपेट हो जाएगा। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं लैंडफॉल ऑफ साइक्लोन। अब ये लैंडफॉल कहाँ हुआ इस वक्त, ये अभी हुआ गुजरात में गाइस। ठीक है गाइस, आई होप कि आपको ये लेक्चर हमारा अच्छा लगा होगा। गाइस अगर आपको ये हमारा लेक्चर अच्छा लगा है तो please like, share, subscribe, comment ज़रूर करें। हम आपके लिए ऐसे लेक्चर आगे भी लाते रहेंगे। आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलेगी और हम आपके लिए मतलब इससे भी बेहतरीन कंटेंट लाएंगे। गाइस सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाकी आपको हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई लेक्चर के साथ। तब तक के लिए good bye, best of luck and stay safe, stay home and keep healthy.